OCD Depression से बचने के लिए आज मैं एक फार्मूला, एक टिप्स आपको बताने जा रहा हूं। वो टिप्स फार्मूला यह है कि हमेशा पेशेंस रखें। जिनको OCD है उनके अंदर पेशेंस की बड़ी कमी आ जाती है। Depression वाले पेशेंस लूज कर जाते हैं, वो नेगेटिव हो जाते हैं, वो अज्यूम कर लेते हैं हर चीज़ को वरस्ट से वरस्ट, क्योंकि उनका जो थ्रेट प्रोटेक्शन सेंटर है वो ओवर एक्टिव होता है। Depression OCD में जो थ्रेट प्रोटेक्शन, जो थ्रेट सिस्टम है अंदर एक ऐसा है जो खतरे के प्रति घंटी जगह सेंटर होता है जो खतरे के प्रति अवेयर करता है। लेकिन जिनको OCD Depression है उनके अंदर जो थ्रेट सिस्टम है वो ओवर एक्टिव हो जाता है, उसकी वजह से खतरा है वो मामूली सा होता है लेकिन उनको बड़ा खतरा दिखता है। वो गेंद भी उनको फुटबॉल जैसी दिखती है। तो उनको करना क्या है कि पेशेंस रखना है, धैर्य रखना है, क्योंकि बिना धैर्य के बात बनेगी नहीं। एक उदाहरण लेते हैं किसान का, जो बैम्बू का बीज बोते हैं, जो बैम्बू की फसल लेते हैं किसान, बांस की जो फसल बोते हैं तो बांस का बीज डालते हैं खेत के अंदर, पहले साल में उगता ही नहीं है, कुछ नहीं होता, फिर भी वो खाद पानी देते रहते हैं। दूसरे साल में कुछ नहीं उगता, तीसरे साल में कुछ नहीं, चौथे साल में कुछ नहीं, पांचवें साल में इतना बाहर निकलता है, उसके अगले साल वो बहुत बड़ा हो जाता है। तो देखिए कि आप धैर्य रखते हैं, अद्भुत, आप अपने ऊपर विश्वास रखते हैं, अपने काउंसलर के ऊपर विश्वास रखते हैं, साइकोथेरेपी के ऊपर विश्वास रखते हैं, तो शुरू में हो सकता है रिजल्ट ना मिले, लेकिन बाद में अमेजिंग रिजल्ट आएंगे। OCD या Depression है वो हमेशा जादू की उम्मीद करते हैं, किसी न किसी एक चमत्कार की उम्मीद करते हैं कि कोई ऐसा हो कि एकदम से चमत्कार हो जाए, बस एकदम रातों रात ही बदल जाए, रातों रात ही वो ठीक हो जाए। जो 10 साल 5 साल इतने दिनों की परेशानी है वो रातों रात कैसे ठीक हो सकती है? तो सबसे पहले उनको पेशेंस रखना है। वो विश्वास काउंसलर पर एक बार कर लेंगे कि बदल जाएगा। जैसे आप देख रहे हैं वीडियो में कि जोधपुरिया से बात कर ली, मतलब अब तो दुखों से मुक्ति संभव है। आपने टीम से बात की, एक काउंसलिंग से थोड़ा सा फर्क पड़ा, दूसरी से कम, फिर धीरे धीरे लगा कि नहीं नहीं ये तो सारी फ्रॉड है, कुछ होता ही नहीं है। मतलब धैर्य रखना होगा और काउंसलर ने जो बताया है उसकी बातों को अप्लाई करना होगा। अब देखिए कि बातें सुन ली, करना कुछ है नहीं तो बात बनेगी नहीं, बस अपनी ही लेकर के बैठे रहते हैं, धैर्य रखते नहीं है कि मैं ही सही हूं। आप अगर सही होते या माइंड आपका सही होता, आपको सही गाइड करता तो मानसिक परेशानी आती नहीं। इसलिए हमें समर्पण तो उसको दे ही देना है कि अब तू जाने तेरा काम जाने, हमने तो धैर्य रखना ही है, तो बात बन जाती है। फिर सोचते हैं कि दवाइयां हैं जो रातों रात रिजल्ट दे देंगी। दवाइयों से क्या होता है कि माइंड का जो ओवर एक्टिव पार्ट है वो डीएक्टिवेट हो जाएगा, माइंड में जो विचार आने की जो फ्रीक्वेंसी है वो बदल जाएगी। धीरे धीरे आप डीएक्टिव हो गए तो लगता है कि चमत्कार हो गया, ठीक हो गए। जैसे ही वो उसका उतरेगा असर तो फिर वही ड्रामा शुरू हो जाएगा, फिर लगेगा कि कहीं कोई राहत नहीं है। बस इसीलिए साइकोथेरेपी पर यकीन करें, काउंसलर पर यकीन करें और बताई गई बातों को फॉलो करें और धैर्य हमेशा बनाए रखें। चमत्कार की, जादू की उम्मीद कतई ना करें। फिर सोचते हैं कि कोई बाबा चमत्कार दे देगा, कोई मंत्र दे देगा, कोई ताबीज से बात बन जाएगी, इनसे भी बात बनने वाली नहीं है। सिर्फ और सिर्फ आपको अपने ऊपर विश्वास रखना है, धैर्य रखना है, कॉन्फिडेंस बना करके रखना है, तो बात बननी तय है। अगर ये बात ये बात समझ में आ गई तो आधा इलाज तो पक्का हो गया। अगर नहीं समझ में आई तो थल्ले थल्ले तो है ही, लेकिन थल्ले थल्ले को तो फिर से हम बल्ले बल्ले में बदल ही देंगे। आप online offline psycho guru team से बात कर सकते हैं और अपना परमानेंट इलाज करवा सकते हैं। धन्यवाद।